गुड मॉर्णिंग बच्चो नमस्कार स्वागत है आपका मैंने तिन स्वास्तो आपका स्वागत करता हूँ और उमीद करता हूँ बच्चो कि आप सब अच्छे से होंगे मैंने पिछले वीडियोज में आपके लिए सी लैंग्वेज से संबंधित बहुत सारे छोटे छोटे विशेओं पर आपको जानकारी दी है और उसी क्रम में आज पुनह मैं आपके सामने हूँ एक नया टॉपिक लेके और वो टॉपिक क्या है जान से देखिए का बच्छोब वो टॉपिक है नेस्टेड लूपस इन सी ये बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है नेस्टेड लूप क्या है इसके पहले थोड़ा सा इडिया आपको देना पड़ेगा लूप का वियद्यप मैंने लूप आपको सी में बता दिया है कि लूप क्या है लूप एक बहुत ही कमाल की यूटिलिटी है बच्छोब लूप इस वेरी इंट्रेस्टिंग यूटिलिटी जिसके द्वारा क्या है लूप इट इस अवे बने तरीका टू एक्जिक्यूट सेट ओफ इस्टेट्मेंट्स रिपीटेड इस बात को ध्यान दिजेगा बच्छोब लूप एक तरीका है एक यूटिलिटी है जिसके द्वारा आप रिपीटेट टास्क को रिपीटेड का मनें बार बार अगर किसी चीज को परफॉर्म करना है तो वो आप कर सकते हैं और मनें इसके पहले के वीडियो में आपको ये बताया था कि सी में कितने प्रकार के लूप है और आप उसको कैसे प्रियोग करेंगे या चलाएंगे तो आईए उसक्रम में अब आपको मैं आज बताने की कोशिश करता हूँ अच्छा एक चीज और आपको बता दूँ यदि आपको लूप जैसी टूल का निर्माल करना है लूप को यदि उप्योग करना है तो सबसे पहले आपको ये जानना पलेगा कि लूप को बनाते कैसे तो लूप को बच्छो यदि आपको अगर क्रियेट करना है या निर्माल करना है तो तीन बाते पहली लूप की इनिशिल वैलू क्या है इनिशिल वैलू मतलब क्या कि लूप की शुरुआत कहां से होगी कंडीशन लूप कब तक चलेगा और तीसरी खास बात इनक्रिमेंट या decrement value बढ़ेगी या value घटेगी ये तीन बातें आपको बताना पलेगा जब तक आप ये तीन बातें नहीं बताएंगे तब तक आप loop को सही से बच्चों नहीं बना पाएंगे तो मुझे उमीद है कि आपको loop बनाना आता होगा आईए अब बताता हूं नेस्टेड लूप क्या है इस नेस्टेड लूप देखियेगा इन सी लैंगविज इस अलाउड तो ग्रीएट लूप इन साइड लूप याणि सी में क्या अलाउड है कि लूप के अंदर आप लूप का निर्मार कर सके इस अलाउड तो ग्रीएट लूप इन साइड लूप इस काल उसे आप क्या कहते हैं बच्चों इस कॉल्ड नेस्टेड लूप यदि आप लूप के अंदर लूप को बनाते हो लूप में ही लूप का निर्माल करते हो तो ऐसे लूप को हम लोग क्या कहेंगे नेस्टेड लूप कहेंगे बच्चों और बहुत सारी ऐसी problems हैं, बहुत सारी ऐसी techniques हैं, जो बिना nested loop के आपकी solve नहीं की जा सकती, तो वो techniques क्या है, वो problems क्या है, वो भी मैं बाद में बताऊँगा, आईए दिखाते हैं, कि कैसे आपको nested loop बनाना है, और उसको कैसे use करना है, तो एक simple सा program, sample, program, of nested loop, आओ देखा जाए, एक बहुत ही साधारों सा program, कैसे loop nested करेंगे, main function आपने declare किया, दो integer variable आप लेना पलेगा, c में, मान लिजे, i और j का, for, i को मैंने चलाया, one से, i less than, equal to, कहां तक मैं ले जाओंगा, five तक, i plus, plus, i के मान में एक एक increment करेंगे, और, for, j is equal to, one से चलेगा, j less than equal to, i तक चलेंगे, और j को भी एक एक बहाएंगे, और यहाँ देखिए बच्चों, printf, backslash t, percentage of d, इसको print करा दूँ, मैं, j को print कराता हूँ, यह for आपका बंद हो गया, अब मैं इधर लिख दे रहूँ, printf, backslash t, और यह for बंद हो गया, यह आपका mean बंद हुआ, यह देखिए, बहुत ही साधारों सा, बहुत ही साधारों सा example, यह आपका कौन सा loop बंद हुआ, यह बंद हुआ आपका, for, कौन सा for, I, यह वाला जो बंद हो रहा है, यह कौन सा बंद हो रहा है, for, j, यहाँ पर, यहाँ पर सबसे पहले आप यह देखिए, कि यहाँ loop के अंदर ही loop declare हो रहा है, तो जब आप loop के अंदर loop declare करोगे तो जो i है इसको मैं कहूंगा outer i तुम्हारा कैसा है? outer loop है और यहाँ पर j आपका कैसा है? j आपका बच्चो inner loop है एक तुम्हारा outer है एक तुम्हारा कौन सा है? inner loop है याद रखिएगा one which is called outer वो i है और i के अंदर जो loop चल रहा है वो कौन सा चलना है? j का चलना है और बच्चो i का मान है एक से पांच तक जाएगा i तुम्हारा एक से पांच तक चलेगा और i के मान जब one होगा j भी चलेगा one से कहां तक? condition देखिए i तक चलेगा यानि जितना i का मान होगा उतनी बार j चलेगा बस इतनी सी बाद समझ लिजे और हर बार j शुरू होगा one से तो कैसे ये काम करेगा? इस चीज को समझने की जरूरत है ये देखिए मैं i का मान लिख रहा हूँ पहली बार पहली बार i का मान क्या होगा? one जब i का मान one होगा j चलेगा one से कहां तक? one तक तो बताइए j के अंदर आपने प्रिंटिंग की i के मान one के लिए j भी एक बार चलेगा तो प्रिंट कराओगे j तो क्या value देगा? one और j टर्मिनेट हो जाएगा और इसके बाद ये क्या लिखा हुआ है? backslash n ये फॉर में मैंने डिक्लेर किया है तो ये line को change कर देगा new line जिसको कहते हैं c language में वो represent होता है किसे बच्चों? backslash n अब इसके बाद i command एक से बलके दो बन जाएगा जब i command दो होगा ये फिर एक से लेके कहां तक आई यानि दो बार चलेगा तो बताईए नई line पे फिर क्या? one or two print करेगा यहां बीच में ये gap क्यों आएगा? backslash n horizontal tab बोला जाता है ये escape sequence characters होते हैं ये मैंने लगा रखा है तो बीच में ये gap आएगा और फिर नई line बदलेगी i command जब 3 होगा j एक से लेके कहां तक जाएगा? कहां तक जाएगा बच्चों? 3 तक जाएगा तो बताईए output क्या प्रिंट करेगा? one, two, three फिर उपर आएगा i command चार बलके पहुँच जाएगा 3 के बाद i पहुचेगा 4 j चलेगा एक से i यानि कहां तक चलेगा? one, two, three and four और इसके बाद बच्चों फिर उपर आएगा i अब कहां पहुचेगा? चार प्लस एक पांच तक जाएगा और j एक से 5 तक चलेगा तो आउटपुट क्या आएगा? one, two, three, four and last में तो यह देखिए half triangle जैसा आपको आउटपुट बच्चों क्या करेगा? शो करना शुरू कर देगा तो यह एक simple सा program है यह एक साधारों सा यहां बहुत clear cut बात ध्यान रखने की है जब तक आप इन दोनों लूप को बच्चों एक साथ control या manage और एक चीज़ मैं बता दूँ आपको यहां पर ऐसा लग रहा होगा कि यार इसमें तो बहुत complication है और computer इसको कैसे work करेगा? मैं आपको बता दूँ problem machine के लिए नहीं है बच्चों problem हमारे आपके लिए है क्योंकि हमें आपको समझना पलेगा आप machine को एक बार सही से बता दीजीए उसके बार मशीन को बनाने में machine को एंडिल करने में किसी तरह की कोई problem कोई दिक्काद कोई समस्या नहीं है सारी समस्या हमारे आपके लिए समझने में है तो मैं आपको clear-cut बता दूँ बच्चों कि for loop या while loop nesting किसी की भी हो सकती है यहां पे जो example मैंने दिखाया वो for और for की nesting का है आपकी nesting किसी भी loop की हो सकती है जरूरी नहीं कि for और फॉर से ही बने, आप नेस्टिंग में वाइल को यूज कर सकते हो, और वाइल के अंदर किसको यूज कर सकते हो, फॉर को यूज कर सकते हो, ये देख लिजे, जरूरी नहीं है, आप नेस्टिंग में फॉर को यूज करो, फॉर के अंदर फॉर को यूज करो, और इसके भी अंदर आप अगर चाहें तो यूज़ करते जाएए कोई दिककत नहीं है देखिए यह इसका हो गया यह इसका हो गया यानि किसी भी लेविल की निस्टिंग यह आउटर है यह आउटर के अंदर इनर है और यह सबसे इनर लूब नमबर एक, नमबर दो, नमबर तीन ये सबसे आखरी में बंद होगा ये नमबर दो पे बंद होगा ये सबसे पहले बंद होगा तो आपको नेस्टिंग एक बहुत ही complicated लेकिन बहुत ही जबरजस्ट और बहुत ही ताकतवर construct है programming का लेकिन इस programming के construct को प्रियोग करने से पहले आपको मैं बता दूँ basic idea about loop का होना बहुत ज़रूरी है और कुछ problems मैं बता रहा हूँ some problems जिनको की हम nesting सही solve करेंगे तैसे number one की generate arm strong numbers between one two five hundred आप जानते हैं बच्चों की arm strong numbers क्या होते हैं वो numbers जैसे तुमारा one fifty three जिसमें एक का क्यूब प्लस पांच का क्यूब प्लस तीन का क्यूब जोड़ दो तो फिर क्या बनता है वही number original आपका तो ऐसी problems जहां पर generate शब्द उत्पन कहेगा यानि उत्पन करने के लिए कहेगा वहाँ पर आपको nested loop इसी तरह से दूसरा question generate prime numbers between माल लिजे one two hundred अगर आपको ये कहता है फिर generate शब्द आया प्राइम नंबर्स क्या होते हैं आपको मालूम है जिनके केवल दो ही prime factors होते है जैसे तीन जैसे पाँच जैसे साथ जैसे ग्यारा अगर इनको कहेगा कि एक से सौ के बीच कितने prime number हैं सारे नहीं होते prime तुमारा चार प्राइम नहीं है बच्चों छे नहीं है, नौ नहीं है, पंद्रा नहीं है, बीस नहीं होगा, पच्चीस भी नहीं होगा तो सारे तो prime नहीं है, तो ऐसी problems को जहाँ पे check करना है और उत्पन्य करना है ऐसी complicated problems में आपको प्रियोग करना है किसका nested structure का तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ रहा होगा आपको ये idea मिल रहा होगा कि कैसे nested structures को हम लोग use करते हैं और ये बहुत ही जबर्जस्त programming technique है बच्चों तो अगर आपको आपके मन में ये विचार आ रहा हो कि क्यों नहीं हम इस पूरे topic को सीखें और जाने तो बिल्कुल आपका स्वागत है आप आईए हमारे app को डाउनलोड कर लिजे यूनीक ग्रूप के app को और यदि इस वीडियो को आपको पसंद आ रहा हो लगता हो कि कुछ जानकारी मिल रही है औरों को भी पहुचाईए ये सबसे बड़ा कह सकते हैं वर्क या काम होगा कि भई और लोग भी जाने इस वीडियो के बारे में इस knowledge के बारे में तो बच्चो शेर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अगर पसंद आये तो लाइक कर देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा तो इस उम्मीद के साथ कि आप लोग ने कुछ सिखा और मैं आप से विदा लेता हूँ इसी तरह के निरंतर रोचक वीडियोज बनाते रहने के वादे के साथ मैं इतनी स्वास्तो वापको अलविदा कहता हूँ नमस्कार एंड गुडब्डाए प्रॉब्ड़ीट